Sakhi saheli. Sakhi saheli.
सभी सखियों को Aakanksha singh और
और Renu chaturvedi का नमस्कार।
नमस्कार।
ये क्या है भैया, ये हमने तो सोचा कि आज नमस्कार वमस्कार नहीं होगा, केवल हम ढुंढ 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 करते रहेंगे, बूमरो बूमरो। क्या अभी आगे आगे कुछ ऐसे ही चलता रहेगा?
हाँ, ये तो शुरुआत थी Renu जी। आ, हाँ, धमाका तो होना ही है।
हम्म। नहीं क्यों, देखो ऐसा है कि इसके कार्यक्रम के तुरंत पहले बेकरार करके हमें यूँ न जाइए जो हमने धुन बजाई, हमें लगता है कि आज हमारे दोस्त लोग फेसबुक पर ये ज़रूर बताएँ कि उन्हें कौन सी चीज़ बेकरार करती है और कौन सी चीज़ करार देती है।
<laughs> हम्म हम्म
इस पर हम चर्चा करेंगे आज।
हम्म बिल्कुल करेंगे। और जब आपने धुन की बात कही तो वो धुन बजी, इसके बाद हमने ये थोड़ी सी कहते हैं ना थिरकने वाली धुन बजा दी।
हम्म।
तो भाई जब वैरायटी होती है Renu जी तभी तो मज़ा आता है ना।
हाँ। अरे वो तो आता है, लेकिन वैरायटी में क्या-क्या है ये थोड़ा पहले से पता चल जाए तो और मज़ा आता है, है ना?
हाँ <laughs> बिल्कुल
क्योंकि आज हमारे साथी जो हैं वो तो खुद ब खुद जानते हैं कि आज बुधवार है, तो जाहिर है कि हम धारावाहिक नेत्री लेकर आ रहे हैं शाइना एनसी जी के साथ। और इसमें आज हम बात करेंगे राजस्थान से सांसद दिया कुमारी से बातचीत शाइना एनसी कर रही हैं, है ना?
बिल्कुल।
और, और
और साथ ही साथ सखी विशेष के अंतर्गत आज हम बात करेंगे
हम्म अजीजन बाई जी की। लेकिन भाई देखो ऐसा है ना कि सखी विशेष तो है आकांक्षा, लेकिन खास बात यह है कि हमारा पूरा देश जो है ये महोत्सव मना रहा है, आज़ादी के 75 वर्ष की ओर हम बढ़ चुके हैं और इतना खुशनुमा ये हमने पूरे वर्ष गुजारे, तो उस बारे में हम आज समर में जो हुई अमर इस शीर्षक से ये लेकर आते हैं और इसमें हम आज चर्चा करेंगे अजीजन बाई की, उनकी आ, कह सकते हैं शौर्य गाथा की बात और उनके समर्पण की बात, है ना?
जी। हम्म बिल्कुल। जी बिल्कुल सही। और साथ ही साथ हम बात करेंगे मराठी साहित्यकार भालचंद्र नेमाड़े जी की, जिन जिन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया।
हम्म जी जी हाँ, तो आपको क्या करार दे रहा है ये बता दीजिए ज़रूर, ये सब बातें करार दे रही होंगी। लेकिन अजीजन, अजीजन बाई जो हैं उन्हें जो है ये गुलामी ने बहुत बेकरार कर दिया था।
हम्म।
और ये बात है आज़ादी के जंग के इतिहास के पन्नों में जब अठारह का वो दौर था। बहुत महत्वपूर्ण है, हमारे पूरे देशवासी जानते हैं कि वहीं से कह सकते हैं ना कि एक चिंगारी डाल दी गई थी और वो धधकते धधकते सौ वर्ष लगभग बाद मतलब नब्बे वर्ष बाद हमें आज़ादी मिली, है ना?
चिंगारी फूटी। हम्म। जी।
तो ये अंग्रेज़ों के खिलाफ फूट पड़ी थी, है ना?
हाँ, और उन, उनका अगर इतिहास देखा जाए, उनके बारे में अगर जाना जाए तो मूलतः वो नर्तकी थीं, लेकिन फिर भी देशभक्ति की भावना से एकदम परिपूर्ण।
हम्म। जी।
इतिहासकार जो बताते हैं कि उनका जन्म 22 जनवरी साल 1824 को मध्य प्रदेश में हुआ था, मालवा क्षेत्र के राजगढ़ में। और बचपन से ही उन्हें शौक था रानी लक्ष्मीबाई की तरह पुरुषों के लिबास पहनने का।
हम्म।
वो उनसे बेहद प्रभावित थी और जब वो चलती थी तो अक्सर एक जोड़ी बंदूक रखती और जो अपने साथी सैनिक थे उनके साथ घोड़े की सवारी करती थी।
हम्म, भाई देखो ऐसा है ना, इसीलिए कहा जाता है कि कहाँ जन्म हुआ, हम क्या पेशा कर रहे हैं, या कितनी हमारी पढ़ाई हुई, या हमारी आर्थिक स्थिति क्या है, ये सारी चीज़ें किनारे हो जाती हैं, हमारी मंशा क्या है, हमारे अंदर जज्बात क्या हैं, ये सब अलग हो जाते हैं।
जी।
तो यही हुआ अजीजन बाई के साथ। धन संपत्ति की उनके पास कोई कमी नहीं थी, केवल एक साधारण नर्तकी ही बनकर रहना नहीं चाहती थी, वो अपने देश के लिए बहुत कुछ करना चाहती थी और करके दिखा भी दिया।
हम्म हम्म।
और उनके हृदय में देशभक्ति भावनाएं हिलोरे भर रही थी। तो पहला स्वाधीनता संग्राम जब हुआ, उसकी क्रांति की चिंगारी बढ़ते बढ़ते कानपुर तक पहुंच चुकी, तब वो समझ गए कि उन्हें क्या करना है, है ना?
हम्म, बिल्कुल, वो जानती थी कि ये जो शक्तिशाली अंग्रेज सैनिक थे उन्हें हराना कोई आसान काम नहीं था, लेकिन फिर भी उन्होंने देश की जो आज़ादी के लिए जो क्रांतिकारी लड़ रहे थे अपनी ओर से उनको पूरी सहायता करने का उन्होंने प्रण लिया और उन्होंने ये सोचा कि जब हमारा मुल्क खतरे में है तो हमें भी कुछ न कुछ करना चाहिए।
जी। जी।
तभी तो उन्होंने Renu जी क्या किया कि उनके पास जो भी गहने धन दौलत जो भी था वो मदद करने लगी क्रांति में। जो क्रांति का जो आंदोलन था उसमें जो जिन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती वो अपनी तरफ से पूरा योगदान देती।
बिल्कुल, उन्होंने पूरा योगदान दिया, धन दौलत कपड़े गहने सब कुछ दे दिया। और उसके साथ साथ केवल यही नहीं किया कि बस दे दिए पैसे और सब खत्म। उन्होंने एक युवतियों की टोली बनाई जो कि मर्दाना वेश रखती थी और सभी घोड़ों पर सवार होकर हाथ में तलवार लेकर नौजवानों को आज़ादी के इस युद्ध में हिस्सा लेने के लिए आमंत्रित करती थी।
हम्म जी।
सोचो ज़रा, जब वो चलती होंगी और इस तरह से जब टोली चलती होगी तो लोगों के मन में जोश होता होगा नहीं कि सब छोड़ छाड़ के बस कूद पड़ो इस आग में, है ना?
बिल्कुल, उनको देखकर ही जोश आ जाता होगा।
जी, और वो घायल सैनिकों का इलाज करती थीं, उन्हें घावों पर मतलब मरहम पट्टी करती थीं। तो बहुत सारे देखो तरीके हैं। और युद्ध के दौरान अजीजन ने सिद्ध कर दिया कि वो वीरांगना नहीं है, बल्कि एक कहना चाहिए कि सिर्फ वो हाँ परिपूर्ण नारी हैं, बिल्कुल।
एक शौर्य से परिपूर्ण नारी थी। जी।
और जब बिठूर का जो युद्ध हुआ था तो उस युद्ध में हालाँकि पराजय मिली थी, लेकिन फिर भी वो काफ़ी शौर्य से उन्होंने उस युद्ध में भाग लिया और दुर्भाग्यवश वो पकड़ी गई। और
भाई ये वैसे तो कहते हैं ना कि वो लोग अपना सौभाग्य मानते हैं ना।
जी।
बंदिनी के रूप में उन्हें जनरल हैवलॉक के सामने पेश किया गया और जनरल ने उनके समक्ष प्रस्ताव रखा कि यदि वो अपनी गलतियों को स्वीकार करके अंग्रेज़ों से क्षमा मांग लें तो उन्हें माफ़ कर दिया जाएगा और वो फिर से रास रंग की जो दुनिया थी जिसमें उनके पास धन दौलत ऐशो आराम था मिल जाएगी और वहीं अगर नहीं करेंगी तो सज़ा भुगतनी पड़ेगी उन्हें।
हम्म। जी, लेकिन उन्होंने कौन सा रास्ता चुना? उन्होंने चुना, उन्होंने क्षमा मांगने से साफ इनकार कर दिया। और इतना ही नहीं, उन्होंने एक शेरनी की तरह ओंकार भरते हुए ये भी कहा कि माफ़ी तो अंग्रेज़ों को मांगनी चाहिए, जिन्होंने भारतवासियों पर इतने जुल्म किए हैं।
हम्म। जी।
उनके इस अमानवीय कृत्य के लिए जीते जी भारतवासी उन्हें कभी माफ़ नहीं करेंगे। और जब वो ये कह रही थी कि तो उन्हें ये पता था कि ये कहने के बाद उसका अंजाम क्या होगा, लेकिन फिर भी उन्होंने इसकी कोई परवाह नहीं की।
वाह। और देखो केवल परवाह नहीं की बल्कि <laughs> कहना चाहिए ना कि बहुत बड़ा तमाचा उन्होंने जड़ दिया ये कहकर इस तरह से जब शेरनी हुंकार भर के और इस तरह से बोलती है और बोला जिस समय उन्होंने तो हम समझ सकते हैं कि अंग्रेज़ अफसर किस तरह से तिलमिला गए होंगे और तिलमिला गए और फिर इस तरह से उन्हें कहना चाहिए कि मौत के घाट उतारने का आदेश दे दिया गया।
बिल्कुल। हम्म।
देखते देखते अंग्रेज़ सैनिकों ने उनके शरीर को गोलियों से छलनी कर दिया। अजीजन बाई के द्वारा किए इस बलिदान को इतिहास याद रखेगा, याद रख रहा है। हम बार बार हर बार शत शत नमन करते हैं ऐसी वीरांगनाओं को जो समर में हुई अमर।
बिल्कुल। इनके, उनके बलिदान को जो भारतवर्ष है, हम जो भारतवासी हैं, वो हमेशा याद रखेंगे।
बिल्कुल।
और अगला, अगली बात अगर हम करें तो बातें तो काफ़ी कुछ हैं Renu जी करने को।
हम्म। लेकिन Aakanksha <laughs> लेकिन हाँ बिल्कुल सही बात है।
सखियों का इंटरव्यू भी सुनाना है।
लेकिन फ़िलहाल तो इसके बाद हम कुछ जब इतनी बात आ जाती है तो मन तो नहीं करता कुछ और बात करने का। जब देशभक्ति की बात आती है तो बस कुछ ऐसा जोश सा आ जाता है कि लगता है बाकी कोई और बात ना हो, सिर्फ़ देश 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 की बात हो। एक आंतरिक शांति भी बहुत ज़रूरी है देश में, ये भी देशभक्ति है हमारी। हम अपने कर्तव्य को बहुत अच्छे से करें, ये भी बहुत ज़रूरी है ना।
बिल्कुल ज़रूरी नहीं कि हमें देशभक्ति के लिए कोई बड़ा चीज़, बड़ी चीज़ करने की ज़रूरत है। कई छोटी-छोटी चीज़ें भी होती हैं जिससे हम अपने देश के प्रति आभार प्रकट कर सकते हैं, वो भी देशभक्ति का एक हिस्सा है।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल हिस्सा है और आभार प्रकट करने के अलावा एक बात और है कि जो हमें आज़ादी मिली है उसको हम संभाल कर संजो कर आगे बढ़ें और उसमें और वृद्धि करें।
हम्म, हम्म।
यानी कि देश अगर विकसित होता है तो ये भी तो हमारे देशभक्त और क्रांतिकारियों के प्रति श्रद्धांजलि भी है और उन्हें कितनी खुशी मिलेगी। कहीं वो अगर देख रहे हों, जो हम कहते हैं ना सितारे तारे बनकर वो चमक रहे हैं, तो ज़ाहिर है कि उन्हें मिलेगा कि हमने जो सौंपा था अपने आगे वाले आने वाली पीढ़ी को किस तरह से उन्होंने देश को विकसित किया।
जी।
तो एक छोटी सी चीज़ जैसे तुमने कही तो आसपास हम साफ़ सफ़ाई रखें, जो हमारी संपत्ति है हमारे देश की, उनको नुकसान न पहुंचाएँ, पर्यावरण को संभाल कर रखें, ये सब भी तो है ना हमारी ज़िम्मेदारी।
हम्म हम्म। बिल्कुल और देश के देश के विकास में देश का हर नागरिक अपना एक छोटा ही सही एक अमूल्य योगदान ज़रूर दे।
हम्म। हम्म। देखो, अमूल्य योगदान अलग से देने की ज़रूरत नहीं है, जो काम कर रहे हैं उसको हम ठीक से करें, है कि नहीं? अगर आप गृहिणी हैं हमारी बहनें, तो ये मत सोचिए कि हम कुछ नहीं करते, क्योंकि पता है आकांक्षा, एक बार ऐसे ही कुछ सर्वेक्षण हुआ, पूछा गया आप क्या करती हैं, आकांक्षा जी आप क्या करती हैं, आकांक्षा जी तो कह देंगे कि हम Sakhi saheli में बोलते हैं, <laughs> ठीक है, है ना।
बिल्कुल सही बात। हम्म
<laughs> लेकिन ऐसे ही हमारी वो बहनें जो घर को अच्छे से संभाल रही हैं, गृहिणी हैं, घर की लक्ष्मी हैं, वो उन्होंने सबने ऐसे ही लगातार कह दिया हम कुछ नहीं करते। तो भाई ऐसा नहीं है, आप बहुत कुछ कर रही हैं।
हम्म।
ऐसा नहीं कि हम वो काम करें जिसके लिए हमें कुछ धन मिले, वही कुछ काम है, है ना?
बिल्कुल और ऐसी ही हमारी कई बहनें हैं जो अ, कई अलग अलग क्षेत्रों में अपना नाम कर रही हैं, अपने क्षेत्र के लिए काम कर रही हैं और हम अ, जो अब सुनाने जा रहे हैं धारावाहिक नेत्री, उसमें भी एक ऐसी ही सखी की कहानी है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, तो सुनते हैं।
जाता है कि एक नारी के बिना दुनिया का हर काम अधूरा होता है। नारी सृष्टि की सबसे खूबसूरत रचना है, जो ना सिर्फ वंश आगे बढ़ाती है, बल्कि समाज से बुराइयों को खत्म करने की क्षमता रखती है। इन्हीं सब सफलताओं की कहानी पर आधारित है हमारा कार्यक्रम नेत्री। नमस्कार, स्वागत है आप सबका हमारे विशेष कार्यक्रम नेत्री में, महिला सांसद और उनकी कहानियां। मैं हूं शाइना एनसी और आज हमारे साथ मौजूद है दिया कुमारी जी, जो राजसमंद राजस्थान से लोकसभा सांसद है। बहुत बहुत स्वागत आपका।
नमस्कार।
चर्चा शुरू करने से पहले उनकी जीवन के अब तक की सफर की एक झलक।
जयपुर के पूर्व महाराजा सवाई भवानी सिंह और महारानी पद्मिनी देवी के महल में 30 जनवरी 1971 को दिया कुमारी का जन्म हुआ। राजघराने में पैदा होने के कारण दिया कुमारी का बचपन राजकुमारी की तरह बीता। इकलौती संतान होने के नाते राजकुमारी दिया कुमारी व्यक्तिगत रूप से अपनी दादी राजमाता गायत्री देवी की देखरेख में पली बढ़ी।
दिया कुमारी ने अपनी पढ़ाई दिल्ली के मॉडर्न स्कूल और जयपुर के Maharani Gayatri Devi girls public school से की। फिर वो उच्च शिक्षा के लिए लंदन चली गई, जहाँ से उन्होंने डेकोरेटिव आर्ट्स में ग्रेजुएशन किया। भारत वापस लौटकर दिया कुमारी अपनी पारिवारिक विरासत सिटी पैलेस, जयगढ़ किले समेत अन्य पर्यटन स्थलों के संरक्षण के कामों की देखरेख करने लगी और समाज सेवा में भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लेने लगी। दिया कुमारी अपनी दादी राजमाता गायत्री देवी के नक्शे कदम पर चलते हुए 2013 में राजनीति में कदम रखा और बीजेपी में शामिल हो गई। इसी साल उन्हें सवाई माधोपुर विधानसभा सीट से चुनाव लड़ने का मौका मिला और पहली पारी में वो चुनाव जीतकर विधायक बनी। साल 2018 के विधानसभा चुनाव में टिकट नहीं मिल पाया। वो कहते हैं ना, मन का हो तो अच्छा, ना हो तो ज़्यादा अच्छा। यानी 2018 के विधानसभा चुनाव का टिकट ना मिलना दिया कुमारी के लिए वरदान साबित हुआ, क्योंकि उन्हें अभी बड़ा लक्ष्य पाना था। साल 2019 में वो दिन आ ही गया, जब बीजेपी ने उन्हें राजसमंद से लोकसभा चुनाव लड़ने का मौका दिया। चुनाव में दिया कुमारी ने शानदार जीत दर्ज की और संसद में कदम रखा।
तो दिया कुमारी जी के अब तक के सफ़र के बारे में और भी कई सारी बातें हैं जो हम बात करेंगे आपके साथ। बहुत बहुत स्वागत है आपका दिया जी।
धन्यवाद आपका बहुत बहुत शाइना जी।
एक राजकुमारी हैं आप और शायद इसके पहले सिर्फ आपकी दादी जो गायत्री देवी जी थी वो लोकसभा पहुँची और उसके बाद आप राजसमंद को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। क्या आपको लगता है ये सफ़र आसान रहा है या फिर was it just a golden spoon?
नहीं, बिल्कुल नहीं। ये सफ़र मैं ये नहीं कहूँगी कि आसान रहा है, लेकिन मेरे लिए बहुत ही गर्व की बात है और सौभाग्य की बात है कि मुझे भारतीय जनता पार्टी ने ये अवसर दिया। और हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी जब जयपुर पधारे थे 2013 में, उस समय मुझे पार्टी में लिया गया। बहुत, मेरे लिए बहुत सम्मान की बात है और गर्व की बात है। उससे पहले मैं बिल्कुल भी राजनीति में नहीं थी, लेकिन सोशल वर्क से जुड़ी हुई थी। मैं दो स्कूल्स भी चला रही हूँ जयपुर में।
हम्म।
उसके अलावा भी बहुत सारे एनजीओ से मैं जुड़ी हुई थी। मेरा खुद का भी एनजीओ है जो हम लोग महिला सशक्तिकरण पे काम करते हैं।
जी जी।
और मुझे लगता है कि इसी दौरान उससे पहले कोई ऐसी बात भी नहीं थी कि पॉलिटिक्स में आना है या कुछ भी, लेकिन उस समय फिर ये चर्चा हुई कि राजनीति में भी मुझे आना चाहिए। मेरे परिवार में मैंने देखा है, मेरे मेरे पिताजी ने भी देश की सेवा की है, वो सेना में थे।
जी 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 जी।
मेरी दादी जी पॉलिटिक्स में भी थी और मेरे दा, दादाजी भी उन्होंने भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी इंडिपेंडेंस और जब हमारे सब स्टेट्स मर्ज हुए थे विथ इंडिपेंडेंट इंडिया उस समय भी उन्होंने बहुत कुछ किया और बहुत बड़ा उनका कंट्रीब्यूशन रहा उस समय भी।
जी। जी। जी।
बहुत सारे ऐसे जयपुर में भी बहुत सारी ऐसी संस्थाएँ हैं जो उन्होंने शुरू की थी। तो जनता की सेवा करना और जनता के साथ रहना ये मैंने बचपन से देखा था, तो इसीलिए
लेकिन आपके पिताजी इलेक्शन लड़े कांग्रेस से, फिर आप आई बीजेपी में, आपका पहला जो इलेक्शन था वो सवाई माधवपुर में था और वहाँ से एमएलए चुन के आई और फिर आप गए राजसमंद, तो कैसा रहा ये पूरा सफ़र?
जी अ, जी तो पहले मैं एमएलए थी सवाई माधोपुर से।
हम्म।
सवाई माधोपुर का मेरे परिवार से बहुत गहरा जुड़ाव है। अ, जो सवाई माधोपुर की जो स्थापना हुई थी, जब सवाई माधोपुर बना था तब मेरे ही परिवार पूर्वजों पूर्वजों ने स्थापना की थी सवाई माधोपुर की।
जी जी जी।
तो इसीलिए शायद पार्टी ने मुझे वहाँ भेजा। सबसे पहला चुनाव चुनाव जब मैं लड़ी थी एमएलए का।
क्या वो कठिन था?
बिल्कुल आसान नहीं था क्योंकि मेरे सामने जो चुनौती थी, एक तो बहुत सबसे पहली बात तो ये कि मैं पॉलिटिक्स में नहीं थी, राजनीति मेरे लिए बहुत एक नया क्षेत्र था, तो एक वो बात तो थी ही।
हम्म।
फिर मैं जयपुर से नहीं लड़ रही थी और सवाई माधोपुर जो ढाई घंटे दूर है जयपुर से, वहाँ से लड़ रही थी और मेरे सामने किरोड़ी लाल जी मीना चुनाव लड़ रहे थे, वो बहुत बड़े नेता थे, राजस्थान के नेता हैं।
जी जी। मीना थे, बहुत ही हाँ प्रसिद्ध था।
तो बिल्कुल मेरे लिए एक चुनौती तो थी, लेकिन मैंने चुनौती कबूल की, स्वीकार की और बिल्कुल पॉजिटिव माइंडसेट से मैं इस चुनाव के अंदर बिल्कुल जुट गई। और बहुत मेरे उस समय तो मेरी पॉलिटिकल टीम भी नहीं थी, लेकिन वो सब कुछ धीरे धीरे सब कुछ जुड़ गया एक साथ और बहुत अच्छा पूरा माहौल बना और बहुत ही अच्छा था।
और वातावरण आपके पक्ष में था।
और उस समय मोदी जी की बहुत अच्छी लहर थी। उस समय सब चाह रहे थे कि मोदी जी प्रधानमंत्री बने और ये एमएलए चुनाव था विधानसभा का, जो लोकसभा चुनाव से कुछ ही महीने महीने पहले था।
जी। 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 जी।
तो बिल्कुल इस वजह से मेरी बहुत अच्छी जीत हुई।
एक राजकुमारी तपती गर्मी में प्रचार कर रही है और चर्चा ये हो रहा है क्या वो हमारे लिए काम करेगी या फिर एक फ़ोटो अपॉर्चुनिटी जहां आप किसी के साथ खाना खा रहे हैं, रोटी बेल रहे हैं, आपको इस नज़रिया से भी देखा गया, तो आपको क्या कहना है इसके ऊपर?
नहीं, मुझे नहीं लगता कि ऐसा था। इससे पहले मैं एमएलए थी तो लोगों ने देखा था कि रात दिन मैं काम कर रही हूँ, चाहे धूप हो, चाहे सर्दी हो, बारिश हो, कुछ भी हो। एक बार अगर आप अपने आप ठान लेते हो कि नहीं मुझे जनता की सेवा करनी है और ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मेरी जिम्मेदारी है, तो वो आपका एक परिवार ही होता है। और परिवार में कई बार आप किसी को मिलने जाते हो, जब प्रचार भी करते हो, तब महिला रोटी बना रही है तो उसके साथ बैठ के रोटी बनाने में बहुत अलग ही मजा है। तो वो मैं सोचती हूँ कि वैसे ही हुआ, वो नेचुरल था, ऐसा कुछ भी नहीं था।
जी जी।
और बिल्कुल जब तक आप जनता के साथ घुल मिल नहीं जाते, उनकी बात नहीं सुनते, तब तक आपको कोई गंभीरता से भी नहीं लेता। और मुझे लगता है बहुत आवश्यक है कि हम उनके साथ मिलके उनकी परेशानी सुने। जब हम लोगों के साथ बैठेंगे नहीं, उनकी बात नहीं सुनेंगे, तो आप सिर्फ जाके स्पीच दे के वापस आ जाएं, मुझे लगता है वो काफ़ी नहीं है। जनता बहुत, आजकल जनता की अपेक्षा भी बहुत है और आपको अपेक्षा पे खरा भी उतरना है और वो बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करती हूँ कि जिम्मेदारी निभाऊं।
बहुत अच्छा आपने कहा, लेकिन आपको लगता है कि महिला ज़्यादा संवेदनशील है इसलिए उनका जो कनेक्ट है वो घर परिवार से होता है, या आपको लगता है कि ये वोटर्स जो है आ, सोच समझ के अपना निर्णय लेते हैं और सिर्फ क्योंकि एक महिला है या एक पुरुष है उसके आधार पे नहीं?
नहीं, देखिए, वोटर्स सोच समझ के निर्णय लेते हैं। वो ये भी देखते हैं कि आप कौन सी पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं। और हमारे प्रधानमंत्री जी का तो मैं सोचती हूँ पूरा ही पूरे देश में जिस तरह से सभी लोग उनको चाहते हैं कि वो हमारी लीडरशिप करें, देश की नेतृत्व करें, तो एक बहुत बड़ी वजह वो है कि आप बहुत ईजिली एक्सेप्टेबल होते हैं। तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है कि मैं भारतीय जनता पार्टी की सदस्य हूँ और वहीं से मैं, मैंने चुनाव लड़ा, पार्टी के पार्टी ने मुझे मौका दिया और मैंने चुनाव लड़ा। जी, लेकिन महिला होने का मैं तो सोचती हूँ एक बिल्कुल फ़ायदा है, क्योंकि आप घर के अंदर घुस के महिला को, महिला के साथ कनेक्ट हो जाती हैं। कई बार जो पुरुष रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, महिला उन तक नहीं पहुंचती, पहुंच पाती, क्योंकि उनके अंदर झिझक होती है।
हम्म।
लेकिन अगर महिला रिप्रेजेंटेटिव है, एमएलए है या एमपी है, तो किस कोई भी महिला उनसे डायरेक्टली बात कर सकती है, उनको अप्रोच कर सकती है।
तो घर के एक एक सदस्य।
ये बहुत बड़ी, मैं सोचती हूँ कि एक प्लस पॉइंट है, पॉजिटिव चीज़ है जो महिला रिप्रेजेंटेटिव्स के के पक्ष में है ये बात।
जी दिया जी, जब आप आए पार्लियामेंट और आपको मौका मिला कि आप आपकी आवाज़ बुलंद कर सकें आपके कंस्टिट्यूएंट्स के लिए, तो कौन से ऐसे मुद्दे थे जो आपने उजागर किए?
जी। जी बिल्कुल। मैंने सबसे पहले तो हमारे जो रेलवे का मुद्दा है, क्योंकि अभी भी हमारे मीटर गेज है जिसको ब्रॉड गेज में कन्वर्जन के लिए बहुत समय से ये मांग चल रही है, वहाँ के लोगों की बिल्कुल ही जो ये डिमांड है ये बहुत लंबित है, तो वो सबसे पहले मैंने पार्लियामेंट में ये मुद्दा उठाया।
हम्म।
उसके बाद एक फॉर लेन हमारी एक सड़क है जो उसका भी छः साल से पेंडिंग चल रहा है, फॉर लेनिंग का काम, वो भी मैंने उठाया।
हम्म।
लेकिन मैं बहुत ही आभारी हूँ दोनों ही मंत्रियों की कि उन्होंने मेरी बात को बहुत सीरियसली लिया, गंभीरता से लिया और जो फोर लेनिंग का काम है उसको सैंक्शन भी कर दिया और जो रेलवे का काम है उस पर भी चर्चा चल रही है और मुझे पूरी उम्मीद है कि वो भी बहुत जल्दी सैंक्शन हो जाए।
तो आपको सफलता प्राप्त हुई।
बिल्कुल, अभी तक तो बिल्कुल सफलता ही।
जी। आपके जो महिला कंस्टिट्यूएंट्स हैं उनके लिए कौन से ऐसे योजनाएँ हैं जो आपको लगता है कि केंद्र सरकार से प्राप्ति भी हुई है और कौन से ऐसे योजना हैं जो आप खुद स्वयं करना चाहते हैं आपके वोटर्स के लिए?
जी, हमारे वहाँ पर उज्ज्वला योजना बहुत अच्छी तरह से लागू हुई है और बहुत सारी महिलाएँ, महिलाओं को जो गैस कनेक्शन मिले हैं और अभी एक करोड़ और गैस कनेक्शन मिलने वाले हैं। अब इस बजट में घोषणा भी हुई है, केंद्र सरकार ने घोषणा की है, तो उसमें भी मैं ज़्यादा से ज़्यादा महिलाओं को जोड़ना चाहूँगी। हमारे वहाँ जल जीवन मिशन में भी बहुत सारे गांवों को लाभ मिला है, बहुत सारे गांव इस जो जल जीवन मिशन की योजना है उससे जुड़े हैं और आगे मैं चाहूँगी बहुत सारी और जो पंचायतें छूट गई हैं वो भी जुड़े। हमारे क्षेत्र में डिजी गांव योजना, जिसमें हर पंचायत में वीएलई बनाए गए हैं जो केंद्र सरकार की सभी योजनाओं से जनता को जोड़ेंगे। वहां पर पूरे एक छोटा सा एक सेंटर है जो दो व्यक्ति चलाएंगे और वहां पर जिसको भी किसी भी योजना से जुड़ना है तो उसको वहां उसी सेंटर के माध्यम से जोड़ा जाएगा।
हम्म।
क्योंकि कई बार क्या होता है कि जनता को योजना के बारे में जानकारी पूरी तरह से नहीं होती है और कैसे जुड़ना है, उसका लाभ कैसे लेना है, उस वो वीएलई सेंटर से उनको इसका इसकी जानकारी मिले।
जब एक कंस्टिट्यूएंसी में 80 परसेंट रूरल होता है और 18-19 परसेंट अर्बन, तो प्रॉब्लम्स जो है अलग है दोनों क्षेत्र के लिए। आप कैसे समझते हैं कि आप सांसद होने के नाते उनको रिप्रेजेंट कर सकते हैं दोनों क्षेत्र में?
देखिए, मैं पहले सवाई माधोपुर से विधायक थी, वहाँ भी यही स्थिति थी, वहाँ भी रूरल और अर्बन था, लेकिन ना मेरे लिए तो एक समान ही होता है।
हम्म। रूरल और अर्बन।
रूरल एरिया की अलग प्रॉब्लम्स होती हैं, अर्बन की अलग होती हैं और उनको दोनों को आपको एड्रेस करना होता है, तो बिल्कुल मैं करती हूँ। जो चीज़ें स्टेट गवर्नमेंट के तक पहुँचानी होती है वहाँ भी हम लोग हमारी आवाज़ बहुत सीरियसली और बहुत बुलंद तरीके से हम लोग वहाँ उठाते हैं। ये अलग बात है कि हमारे हमारे राजस्थान में कांग्रेस की सरकार है जो किसी की सुनती ही नहीं है, <laughs> लेकिन हम लोग अपनी आवाज़ उठाते हैं, समय समय पर मुख्यमंत्री जी को पत्र भी लिखते हैं और मीडिया के माध्यम से भी हमारी बात को पहुंचाते हैं। केंद्र सरकार में भी मैं अपनी बात को बिल्कुल बहुत ही मजबूती से रखती हूँ, पार्लियामेंट में भी और मंत्रियों के माध्यम से भी।
दिया जी, आपके बच्चे के बारे में बताइए कि as a mother, as a philanthropist, as a parliamentarian कितना कठिन होता है बहुत सारे रोल्स को निभाना?
जी। जी बिल्कुल कठिन तो होता है, लेकिन इसमें आपको बैलेंस करना होता है, समय देना होता है सभी चीज़ों को। मैं अपनी फैमिली को भी समय देती हूँ और काम को भी, क्योंकि पॉलिटिशियन होने के अलावा मैं बहुत कुछ और भी संभालती हूँ, जो हमारी फैमिली की जिम्मेदारियाँ हैं, म्यूजियम्स हैं, होटल्स हैं, स्कूल्स हैं जो मैं चलाती हूँ, एक एनजीओ भी चलाती हूँ। सभी चीज़ों को मैं टाइम देने की पूरी कोशिश करती हूँ। कई बार जो जो चीज़ें हैं, जैसे फैमिली कई बार निगलेक्ट होती है, इतना ध्यान नहीं दे पाते हो आप, लेकिन मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करती हूँ सभी चीज़ों को प्रायोरिटी दूँ और बैलेंस करके चलूँ। अपनी तरफ से पूरा प्रयास तो करती हूँ।
और समर्थन है पूरे परिवार का?
जी, पूरी तरह से। आ, मेरी माता जी बहुत इसमें मेरा साथ देती हैं, फैमिली को, बच्चों को वो हमेशा आ, वो रहती हैं साथ में, वो देखती रहती हैं, अगर कोई भी ऐसी बात होती है तो वो मुझे बताती हैं। लेकिन बहुत बड़ा सपोर्ट सिस्टम है, परिवार पूरी तरह से मेरा बहुत सपोर्टिव है, बच्चे भी बहुत सपोर्टिव भी हैं और समझदार भी हैं।
आप बेटी बचाओ की ब्रांड एम्बेसडर थी, क्या आपको कहीं ना कहीं लगता है कि जब आप बलात्कार देखते हैं या स्त्री भ्रूण हत्या कि बेटे को पढ़ाओ, बेटे को समझाओ, बेटे को सिखाओ, इसकी भी आवश्यकता है?
बिल्कुल, मानसिकता धीरे धीरे बदल रही है। मैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की ब्रांड एम्बेसडर थी पिछली सरकार में, जब राजस्थान में हमारी भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी, उस समय हम लोगों ने बहुत काम किया हर स्तर पे।
जी जी।
और कन्या भ्रूण हत्या बहुत बड़ा एक बहुत बड़ी समस्या है राजस्थान के लिए, लेकिन उस समय हम लोगों ने बहुत कुछ किया, बहुत सारे हमने प्रयोग किए जिससे कि इस चीज़ को कैसे कम किया जाए, लोगों की मानसिकता कैसे बदले। और झुंझुनू में एक बहुत बड़ा कार्यक्रम भी हुआ था जिसमें करीबन ढाई लाख लोग आए थे, एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग कार्यक्रम हुआ था। उसमें भी हम लोगों ने बहुत प्रचार प्रसार किया क्योंकि वहाँ पर बहुत कन्या भ्रूण हत्या की समस्या उस डिस्ट्रिक्ट में थी। और राजस्थान में हर स्तर पे हम लोगों ने अच्छा काम किया। बेटे की बेटी की जब, जब कहीं भी बेटी का जन्म होता है उसको हमने एक सेलिब्रेशन की तरह मनाया ताकि परिवार को ये लगे कि नहीं, बेटा और बेटी बेटी में कोई अंतर नहीं है।
जन्म होता है।
और उसके बाद भी बहुत सारे, जब तक कि बेटी की बेटी 18 साल की नहीं हो जाती तब तक उसको समय समय पर उसका डायरेक्टली उसके बैंक में पैसा जमा करवाना ताकि उसकी शिक्षा में कोई कमी नहीं रहे, उसकी एजुकेशन पूरी हो जाए। और ये बहुत सारे प्रयोग हुए जब हमारी सरकार थी राजस्थान में, जो सीसीटीवी कैमरास की भी एक पूरा प्रदेश में योजना बनी थी जिसमें हर जगह पे जहां भी ऐसा लग रहा था कि सिक्योरिटी रिस्क है वहां सीसीटीवी कैमरास भी अलॉट हुए थे।
हम्म।
लेकिन इसके बाद जो अभी कांग्रेस की सरकार राजस्थान में है ये इसमें बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रही है। बहुत दुर्भाग्यपूर्वक है कि राजस्थान अब दो नंबर की पोजीशन में है क्राइम में, और महिलाओं के प्रति जिस तरह से अत्याचार हो रहा है हमारे प्रदेश में, ये बहुत ही दुख की बात है, बहुत ही शर्म की बात है कि बहुत ज्यादा बढ़ गया है क्राइम राजस्थान में महिलाओं के प्रति।
क्राइम एक चीज है और चाइल्ड सेक्स रेशियो दूसरा।
जी
वहाँ एक तरफ आप बलात्कार देखते हैं, असंवेदनशील बयानबाजी। एक महिला होने के नाते क्या आपको दुख होता है कि आप इन सभी क्षेत्रों में सक्रिय रूप से कोई परिवर्तन नहीं ला सकें?
नहीं, मैं ये मानती हूँ कि जब से ये सारी जो योजनाएँ हैं जो हमारी केंद्र सरकार ने शुरू की, बेटी बचाओ, स्वच्छ भारत, इसमें भी महिलाओं को बहुत लाभ मिला है स्वच्छ भारत से।
हम्म हम्म
जो जगह जगह पे शौचालय बने हैं, इसमें कम से कम महिलाएँ बाहर तो नहीं जा रही है घर के, आ, कम से कम घर में शौचालय है तो उससे भी बहुत सिक्योरिटी रिस्क जो होती थी वो कम हुई है।
वो भी कम।
आ, बेटी बचाओ में उसमें भी उज्ज्वला योजना में भी जो ये जो चूल्हे में जो फूक फूक के ये महिलाएँ अपना खाना बनाती थी, अब उनको गैस सिलेंडर मिले हैं, उससे भी बहुत फायदा हुआ है महिलाओं का।
और स्वास्थ्य स्वास्थ्य के साथ भी बिल्कुल।
डायरेक्टली भी महिलाओं के खाते में पैसा जो जमा हुआ है, ये भी बहुत बड़ा एक बेनिफिट मिला है महिलाओं को। सी, महिलाओं को जो मुखिया का जो दर्जा देना है, जो हमारे प्रधानमंत्री पूरा प्रयास कर रहे हैं कि हमारी महिला ही घर की मुखिया बने और उसको घर में रिस्पेक्ट मिले और फाइनेंशियली उसको कैसे ज़्यादा स्वतंत्रता दिया जाए दिया जाए और आत्मनिर्भर बनाया जाए, जो बहुत बड़ा अभियान है हमारी केंद्र सरकार का।
आत्मनिर्भर करें।
ये सब, इन सब चीज़ों पे काम हो रहा है, लेकिन मानसिकता ओवरनाइट तो बदल नहीं सकती, इसमें समय लगेगा और लेकिन हम लोग सही दिशा में जा रहे हैं और धीरे धीरे चीज़ें बदलेंगी, नेक्स्ट जनरेशन को इसका बहुत फायदा मिलेगा।
जी। मैं आपको ज़रूर पूछना चाहती हूँ दिया जी कि जब आप राजनीति या आपके कंस्टिट्यूंसी में नहीं हो, आपके फिलैंथ्रोपी एनजीओज के लिए काम नहीं कर रहे हैं या म्यूजियम्स में नहीं या बच्चों परिवार के साथ नहीं, तो आप करती क्या है, आपके हॉबीज़ क्या है? क्योंकि ज़्यादातर देखें तो राजघराने की बात करें तो पोलो और ऐसे हॉबीज़ रहते हैं, लेकिन आपके हॉबीज़ क्या हैं?
जी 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 आ, बिल्कुल, मेरे मेरी मेरा परिवार पोलो से बहुत एसोसिएटेड है। आ, मेरे ग्रैंडफादर जो थे, दादाजी जो थे, उन्होंने पहला वर्ल्ड कप जीता है।
क्या आपको लगता है क्या आपको लगता है ये एक अमीरों का स्पॉट है?
जी बिल्कुल नहीं, ये एक हेरिटेज स्पॉट है और इसको प्रमोट करना चाहिए। इससे टूरिज्म भी बहुत आगे बढ़ता है। हमारे राजस्थान में देखिए आप, बहुत सारे लोग आते हैं, बाहर से टीमें आती हैं पोलो देखने के लिए और उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए। तो इसको भी हमको बहुत गंभीरता से लेना चाहिए। ये एक अमीरों का स्पॉट नहीं है, आर्मी भी इसमें बहुत पार्टिसिपेट करती है।
हम्म।
और मेरा बेटा भी अब पोलो में बहुत कुछ कर रहा है उसको आगे बढ़ाने के लिए।
लेकिन आपके हॉबीज क्या है?
मेरे हॉबीज़ के लिए ज़्यादा समय मुझे नहीं मिलता आजकल, क्योंकि बिल्कुल, लेकिन मुझे म्यूज़िक का शौक़ है, मुझे पेंटिंग का शौक़ था बहुत, रीडिंग का भी था, ट्रैवलिंग मुझे बहुत पसंद है, लेकिन इन सब चीज़ों का आजकल समय ही नहीं मिलता क्योंकि दूसरी सब चीज़ें इतनी ज़्यादा उसमें समय देना, समय चला जाता है कि पर्सनल इंटरेस्ट के लिए, हॉबीज़ के लिए समय ज़्यादा नहीं बचता।
लेकिन था तो एक राजकुमारी होने के नाते क्या आपको लगता है कि स्कूल कॉलेज में आपको एक तरफ से देखा गया कि ये तो राजकुमारी है, इनसे बात ना कीजिए या इनसे इनको एंटाइटलमेंट है, आ, या आपको लगता है कि सादगी की ज़िंदगी थी बचपन में?
देखिए, मैं आ, क्योंकि आर्मी बैकग्राउंड से भी, क्योंकि मेरे पिताजी दिल्ली में पोस्टेड थे उस समय, तो मेरी स्कूलिंग दिल्ली से हुई है, तो वो वहाँ पर मुझे ऐसा कुछ भी भेदभाव नहीं दिखाया दिखा कि कोई अगर, बिल्कुल भी नहीं।
एंटाइटलमेंट नहीं था।
और उसके बाद फिर मैंने आगे की शिक्षा लंदन में की, तो वहाँ भी ऐसा कुछ नहीं था। लेकिन हाँ, साधारण जीवन में नॉर्मली भी मुझे कई बार लगता है कि लोग सोचते हैं कि ये प्रिविलेज्ड है क्योंकि इसको ये सब कुछ विरासत में मिला है, इसने मेहनत नहीं की, जो मुझे लगता है सही नहीं है। कई बार मुझे एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़ती है, ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है अपने आप को प्रूव करने के लिए, तो ये होता है, बिल्कुल होता है।
अपने आप को प्रूव करने के। जी, ये होता है। आपके क्षेत्र में जो युवा, क्या आपको उनको कोई संदेश देना है? क्योंकि आज अम्बिशन इतना बड़ा है, सब महत्वाकांक्षा, सबकी महत्वाकांक्षा बड़ी है, लेकिन हर कोई दिया कुमारी जी नहीं होते हैं ना,
जी नहीं, युवाओं को मैं ये कहना चाहूँगी कि अगर आप कोई भी एम्बिशन है या कोई भी ऐसा सपना है जो आप साकार करना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, तो बिल्कुल बढ़ें। हर प्रकार से आपको बहुत सारी ऐसी स्कीम्स भी हैं सरकार की जिसमें आपको बहुत सपोर्ट मिल सकता है, उन स्कीम से लाभ मिल सकता है। अपना जो भी बिजनेस शुरू करना चाहे डेफिनेटली करें। मेरी तरफ से कोई भी हेल्प की ज़रूरत हो, आ, किसी भी प्रकार की सपोर्ट की ज़रूरत हो, तो मैं हमेशा आप लोगों के लिए उपलब्ध हूँ। वहाँ हमारे राजसमंद में बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ हैं, वो बहुत बार हमारे लोकल जो युवा हैं उनको रोजगार नहीं देती हैं, तो मैं उनको बहुत मैं प्रयास करती हूँ कि वहाँ पर लोकल जो हमारे युवा हैं उनको सबसे पहले प्रायोरिटाइज करके उनको रोजगार मिले, तो वो मैं पूरे एफर्ट कर रही हूँ कि उनको मिले। और भी कुछ भी अगर हमारे वहाँ के युवा शुरू करना चाहें, किसी भी फील्ड में आगे बढ़ना चाहें, किसी भी क्षेत्र में अपना नाम आगे बढ़ाना चाहे, चाहे स्पोर्ट्स की बात करें, पॉलिटिक्स की बात करें, या हमारे किसान जो हैं भाई हैं, वो भी अगर किसी प्रकार से किसी आ, कोई भी मुझसे अगर सहायता चाहें, सपोर्ट चाहें, मैं हमेशा उन लोगों के लिए हूँ और आगे बढ़ना चाहिए। बहुत अच्छी बात है, एम्बिशन बहुत आवश्यक है। अगर हमारे अंदर एम्बिशन नहीं है या कोई ऐसा सपना नहीं है जो हम चाहते हैं कि पूरा हो, तो आ, मैं सोचती हूँ फिर जीवन बहुत ही अधूरा होता है।
अधूरा रहता है।
जी
और अंत में मैं दिया कुमारी जी से जानना चाहती हूँ कि जो आप अगले पाँच साल में आपके क्षेत्र के लिए तीन चीज करना चाहते हैं, आपके वोटर्स के लिए, आपके जो महिलाओं के लिए और युवाओं के लिए, तो वो क्या होगा?
जी आ, बिल्कुल। एक तो मैंने जैसे पहले कहा कि हमारी जो मीटर गेज रेलवे लाइन है उसको मैं बिल्कुल ब्रॉड गेज करना चाहूँगी।
वो रेलवे एक हुआ।
वो और कई नई रेलवे लाइंस भी हैं जो पुष्कर मेड़ता है, ये तो मावली मारवाड़ की मैं बात कर रही हूँ, पुष्कर मेड़ता है वो जोड़ना है, बर से बिलारा जो बिलाड़ा जोड़ना है, भीलवाड़ा को भी नाथद्वारा से जोड़ना है, ये सब नई रेलवे लाइंस है। पूरा प्रयास मैं कर रही हूँ कि ये भी जल्द से जल्द शुरू हो जाए। टूरिज्म सर्किट को भी मैं बढ़ाना चाहूँगी राजसमंद में, क्योंकि महाराणा प्रताप का ये क्षेत्र है, वीरों की धरती है, यहाँ श्रीनाथ जी का मंदिर भी है, तो यहाँ बहुत सारे
हम्म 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 टूरिस्ट अट्रैक्शंस है हाँ।
शरणार्थी आते हैं, टूरिस्ट आते हैं, लेकिन इसको कैसे जोड़ा जाए, क्योंकि सब लोग उदयपुर आते हैं लेकिन राजसमंद सब लोग नहीं पहुंच पाते।
जी।
तो ये भी मैं चाहती हूँ, प्रयास कर रही हूँ कि ये भी किसी तरह से वहाँ भी बहुत ज़्यादा से ज़्यादा टूरिस्ट आए।
हम्म। तो
महिलाओं के लिए मेरा जो एनजीओ है, हम लोग काम कर रहे हैं कि मैं छोटे छोटे सेंटर्स खोलूं मेरी तरफ से पर्सनली भी, आ, बिल्कुल सेल्फ हेल्प ग्रुप मेरा चल रहा है तो उसको भी हम लोग जोड़े ताकि वहाँ पर जो आ, बहुत सारे ऐसे क्राफ्ट्स हैं जो हमारी महिलाएं करती हैं, छोटी छोटी ये हैंडीक्राफ्ट्स की ये जो चल रहे हैं, लेकिन उसको आगे तक कैसे बढ़ाया जाए, बड़े स्तर पे कैसे ले जाए, बिल्कुल।
सेल्फ हेल्प ग्रुप्स। हाँ हाँ। कमर्शियल वायबिलिटी।
तो ये भी मैं चाहती हूँ युवाओं के लिए भी रोजगार के और माध्यम कैसे बने, हम लोग और क्या क्या कर सकते हैं जिससे कि वहाँ पर रोजगार बढ़े, ये भी पूरा प्रयास मैं करती हूँ।
दिया कुमारी जी की कहानी आम महिलाओं के जीवन में आगे बढ़ने की प्रेरणा देती है। आज समाज में महिलाओं के प्रति सोच बदलने की ज़रूरत है, तभी हमारा देश और हमारा समाज सही मायने में शक्तिशाली और विकसित देश बन पाएगा। आज शो में बस इतना ही। फिर मिलेंगे किसी और महिला सांसद से और जानेंगे उनके ज़िंदगी के बारे में। मुझे अनुमति दे। नमस्कार।
जी।
हम्म जी क्या भाई देखो इतनी अच्छी अच्छी बेकरारी और करार की जो बात हो रही है शाइना एनसी के संग ये हमने कार्यक्रम सुना और नेत्री तो करार तो हमारे साथियों को तब आता है जब कहते हैं कुछ लोग कहते हैं हमारी पोस्ट पढ़ ली जाती है या आपकी पोस्ट आ जाती है तो भाई हमें भी आपकी पोस्ट का इंतज़ार रहता है है ना?
हम्म हम्म। तो चलिए करार दे ही देते हैं Renu जी, पोस्ट पढ़ लेते हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल।
जो हम ये इंटरव्यू हाँ इंटरव्यू सुनने से पहले जो हम बात कर रहे थे तो उसी से संबंधित एक हमारे जो श्रोता हैं उन्होंने कहा कि पहले तो उन्होंने अजीजन बाई को शत शत नमन किया है और साथ ही साथ वो कहते हैं कि जब जब हम क्रांतिकारी के संघर्ष की, उनके त्याग और उनके समर्पण की बात सुनते हैं तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं।
अजीजन बाई के बारे में। हम्म। बिल्कुल।
आज़ादी हमें बलिदान, विश्वास और एकता के बलबूते पर मिली है और इस आज़ाद राष्ट्र में हमें जीने का जो सुवर्ण अवसर मिला है वो इन्हीं के बदौलत। तो अगर राष्ट्र के लिए कुछ करना है हमें तो सिर्फ इतना ही कि जो अपना हमारे कर्तव्य हैं उनको हम ठीक से निभाएं।
बिल्कुल। क्या बात है, बात बिल्कुल सही कही आपने। और आकांक्षा जैसे हमने कहा था ना कि जो हमारी बहनें हैं जो घर में काम कर रही हैं, पूरी गृहस्थी को संभाल रही हैं और पूरे परिवार को, बच्चों को और जीवन साथी को, या कहें कि अगर जो पुरुष घर में रह रहे हैं वो, या स्त्री जो घर का काम कर रही हैं, जिसको हम मानते हैं कि कुछ नहीं कर रही हैं, जो कुछ नहीं वाला जो है ना भाई, इसको त्याग दीजिए, आप बहुत बड़ा काम कर रहे हैं या कर रही हैं, जो भी घर का सब काम संभाल रहा है।
जी। जी।
तो हमारा यही कहने का मतलब है कि ये जो अपना कर्तव्य कर रहे हैं ये भी वाकई काबिल तारीफ़ है, क्योंकि ऐसी ही माताएं या ऐसे ही घर से तो ऐसी बच्चियां निकलती हैं ना, जैसे कि शैली सिंह है ना।
सही। हाँ, इनकी जो उपलब्धि है उनके बारे में भी बताइए मैम।
हम्म भाई देखो अंडर ट्वेंटी में विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में ये सत्रह वर्षीय हमारे देश की बिटिया ने इतिहास रच दिया और इसने रजत पदक हासिल किया है और वो भी छः दशमलव पाँच नौ मीटर की छलांग लगाकर। और आकांक्षा खास बात यह है कि जो पहले नंबर की हमारी जिन्होंने स्वर्ण पदक जीता है वो बस एक सेंटीमीटर आगे थी।
जी।
तो समझ लो कि इनको भी स्वर्ण पदक जीतने में ज़्यादा देर नहीं है। अगला स्वर्ण पदक तो हमारे ही देश को मिलना है और वो भी लाएँगी शैली सिंह। और देखो खास बात बड़ी मज़ेदार ये है कि ये भी झांसी की हैं।
बिल्कुल।
अजीजन बाई की भी जो आ, कहना चाहिए कि प्रेरक थी वो झांसी की रानी लक्ष्मीबाई।
जी।
तो आज कुछ ज़्यादा झांसी में हो गया है है ना? <laughs> तो भाई इस तरीके की जब बच्चियाँ आगे बढ़ती हैं तो कुछ हमारे भी रोंगटे खड़े हो जाते हैं और हमें लगता है कि सबको इससे प्रेरणा लेनी चाहिए।
हम्म तो आशाएँ और उम्मीदें ऐसे ही बढ़ती हैं?
बढ़ती रहती हैं और जैसे ही एक आशा पूरी होती है तो दूसरी फिर से उठ जाती है और फिर बेकरार करने लगती है। तो साथियों, आप समझ रहे हैं कि आपकी करारी और बेकरारी की बात तो हम करेंगे, लेकिन फ़िलहाल हम कुछ साहित्यकार की जो चर्चा करते हैं उसमें आज ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित भालचंद्र नेमाड़े जी की बात हम करने जा रहे हैं।
हम्म।
इनका जन्म 1938 में हुआ।
और ये हैं मराठी लेखक, उपन्यासकार, साथ ही साथ कवि भी हैं, समीक्षक हैं और शिक्षाविद भी हैं।
क्या बात है।
इनकी रचनाओं की बात करें Renu जी तो 1900 साल उन्नीस में मात्र 25 वर्ष की आयु में इनका जो पहला उपन्यास प्रकाशित हुआ था कोसला नाम से, इससे उन्हें अपार सफलता मिली।
हम्म। हम्म यानी कि उन्होंने 25 वर्ष की आयु में बता दिया कि हम कुछ करके दिखा ही देंगे, है ना?
जी।
फिर उन्नीस सौ इक्यानवे में उनकी टीका स्वयंवर स्वयंवर इस कृति के लिए उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और उनकी प्रमुख कृतियों में जैसे सबसे पहले तुमने बताया ही कि कोसला है, फिर उसके बाद हिंद उपन्यास हिंद उपन्यास शामिल है। और इस, उनके साहित्य में जो कह सकते हैं ना कि देशीवाद पर भी बल दिया गया है। और साठ के दशक के लघु पत्रिका आंदोलन के आप प्रमुख हस्ताक्षर भी रहे हैं।
जी, जब उन्होंने अपना पहला उपन्यास लिखा जो काफ़ी प्रचलित हुआ, प्रसिद्ध हुआ, उसके बाद उनके चार उपन्यास प्रकाशित हुए और चारों उपन्यास जैसे कि बिढ़ाल है, हूर, जरीला और झूल, ये उपन्यासों के नाम हैं।
हम्म।
इन इन सभी ने भी साहित्य जगत में काफ़ी लोकप्रियता पाई और जैसा कि आपने बताया कि जो उनका हिंदू उपन्यास था वो भी साहित्य जगत में काफ़ी चर्चित हुआ।
हम्म। जी। हम्म तो यानी कि जब बातें होती हैं और कह सकते हैं ना कि देशीवाद पर जब आदमी बल देता है तो कुछ न कुछ लोग ज़्यादा जुड़ जाते हैं।
जी।
और 2014 के पचासवें ज्ञानपीठ पुरस्कार से आपको सम्मानित किया गया और नेमाड़े ये पुरस्कार प्राप्त करने वाले चौथे मराठी साहित्यकार रहे हैं।
हम्म।
और पहले मराठी साहित्यकार की भी बात अगर हम कर लें, क्योंकि आप चौथे थे तो पहले साहित्यकार रहे वी एस खांडेकर, फिर उसके बाद कुसुमाग्रज और बिंदा करंदीकर, ये पहले इनको तीन को मिल चुका था। और इस तरह से ये जो साहित्यकार लोग जब होते हैं ना तो ये भी कहीं ना कहीं जब हम बहुत परेशान हों तो करार दे देते हैं, जब इनकी रचनाएँ हम पढ़ लेते हैं ना।
बिल्कुल बिल्कुल। पुस्तकें जो होती हैं Renu जी, वो सबसे अच्छी दोस्त होती हैं, कुछ ना कुछ सिखाती हैं आपको।
हम्म जी। ऐसा नहीं, हमारे श्रोता भी बहुत अच्छे दोस्त हैं भाई, सबसे अच्छी सबसे अच्छी मत कहो।
है ना, देखो सबसे अच्छे में से भी अच्छों में से एक अच्छी दोस्त हैं, यानी कि इनके लिए हमें इंतज़ार नहीं करना पड़ता। जो हमारे दोस्तों की हम जो बात कर रहे हैं ना श्रोताओं की, वो जो फेसबुक पर लिखते रहते हैं।
हम्म जो जो कमेंट्स करते हैं तो जिससे हमें करार मिलता है।
हाँ। जी हाँ, लेकिन भाई देखो ऐसा नहीं है। अब हमारे साथी ने लिखा है मुझे बेकरार चीज़ करती है पैसा और करार मिलता है जब खर्च करता हूँ, यानी मिलने वाला तो इन्होंने उड़ा दिया भाई। <laughs> मिलता है तब क्या होता है कि खर्च करने की बेकरारी और बढ़ जाती होगी ज़रूर, है ना।
हम्म।
लेकिन भाई देखो आकांक्षा, एक चीज़ पर तो भाई हमें आपत्ति है, जो तुमने कह दिया कि हमारे साथी जो लिखते हैं, ऐसा नहीं है।
हाँ हाँ।
हमारे जो साथी कुछ नहीं लिख रहे हैं और बैठे सुन रहे हैं एकदम अपने कान काम में जुट कर और कर्मयोगी हैं, हम उनको भी बहुत प्यार करते हैं और आपकी बात तक भी हमारे तक ज़रूर पहुंचती है ना, तभी हम आपके हिसाब से कार्यक्रम लेकर आते हैं, है ना।
जी। बिल्कुल, ये दिल से दिल का जो नाता जुड़ा हुआ है तो दिल से दिल की बात तो पहुंचनी ही है।
हम्म जी हाँ, लेकिन पोस्ट की बात तो फिर करनी पड़ेगी ना। इन्होंने लिखा है कि जब आपका पोस्ट नहीं दिखता तो हम बेकरार हो जाते हैं। <laughs> इन्होंने लिखा है कि किसी चीज़ के बारे में अधूरी जानकारी मिले तब लोग बेकरार होते हैं कि सच्चाई क्या है।
बिल्कुल सही बात है।
<laughs> ये बात तो है, यानी किसी को अगर बेकरार करना हो तो थोड़ी सी बात बता दीजिए और थोड़ी सी छुपा लीजिए। तो भाई वहीदा रहमान के साथ कौन है ये आप बताइए, ये हम श्रोताओं पर छोड़ रहे हैं। और किसी ने बहुत खूब लिखा है, करार आया मधुर गीत सुनकर।
क्या बात है।
जी।
और साथ ही हमारे जो एक श्रोता हैं वो लिखते हैं कि उन्हें करार कब आता है?
हम्म। कब?
करार तब आता है जब बेकरारी खत्म होती है।
हम्म।
ये तो सीधा ये तो सीधा सीधा सवाल हो गया, लेकिन सीधा सीधा जवाब हो गया, लेकिन आगे वो कहते हैं कि जैसे Sakhi saheli, छाया गीत या कुछ बातें, कुछ गीत और विविध भारती पर जब सुनते हैं तब दिल को करार आ जाता है।
वाह। हाँ। हम्म। हम्म। क्या बात है। और यही कोई कह रहा है कि बीमार ना हो, मतलब बीमारी लग जाती है तब भी करार आता है। अब तुम आश्चर्य करोगे ना, हो गया ना, हो गई ना बेकरारी जानने के लिए कैसे है।
बीमारी लग जाती है तब कैसे करार आता है?
भाई हमारे साथी कुछ ऐसे ही लिखते हैं। अब इन्होंने लिखा है कि बुआ जी बेकरारी के बारे में बस इतना कहना चाहती हूँ। पहले तो उन्होंने लिखा है कि आपको सुनने की आदत पड़ गई है, और लिख रही हैं कि बेकरारी के बारे में बस इतना ही कहना चाहती हूँ।
हम्म।
मैं कैसे कहूँ अपनी बेकरारी, सखी सुन Sakhi saheli सुनने में ही है समझदारी है। मैं कैसे कहूँ कि बेकरारी है, कहूँ अपनी बेकरारी, सखी सहेली सुनने में ही है समझदारी।
क्या बात है। हम्म। जी।
मन में बेचैनी होगी, कसक होगी, बेकरारी होगी, विविध भारती अगर सुनते हो तो आपको भी ये बीमारी होगी।
<laughs> अब भाई ये बीमारी नहीं है, ये बीमारी नहीं है, ये तो प्यार है।
नहीं नहीं तो भाई देखो ऐसा है ना कि ऐसी बीमारी भी हम चाहते हैं कि पड़ जाए, और ऐसी बीमारी तो हमें भी लगी हुई है। जब हम आपसे बात नहीं करते हैं तो बस समझिए कि बस कुछ कुछ मन मन उदास उदास सा रहता है, कसक रहती है कि कैसे तीन बजे आपसे मिलें, बातें करें।
तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी करार वाली हैं, लेकिन जो और भी बातें हैं, कुछ लोगों को जैसे कहा ना कि पैसा मिले खर्च करने में आता है और
हाँ, जब जो आपने जो एक श्रोता की जो बात पढ़कर सुनाई थी कि उन्होंने कहा था कि जब हम मैं हम जब मैं खर्च करता करता हूँ तब मुझे करार आता है और उन्होंने ये नहीं बताया था कि जब मिलता है तब कैसा लगता है।
हम्म। जी।
तो लेकिन मुझे ये बात समझ नहीं आ रही है Renu जी कि जब मिलता है तब करार आता है, जब खर्च होता है तब तो बेकरारी आती है, तो ये उल्टा चीज उल्टी बात कैसे हो गई?
हम्म। हम्म। नहीं देखो फिर ये तो बात है ना कि सबकी अपनी अपनी पसंद, अपनी अपनी ढपली, अपना अपना राग, अपनी अपनी पसंद होती है कि भाई देखो क्या होता है, कुछ लोगों को ऐसे ही समय पास करते हैं, कुछ लोग किसी की सेवा करते हैं या कुछ समाज सेवा करते हैं तो उन्हें करार आता है, कुछ लोग कहते हैं क्या बेवकूफ़ी है, है ना, हमें तो ठीक है जो जैसा रहने दो, हमें सुकून मिल जाए बस।
ये बात भी है। हम्म। <laughs> ये बात भी सही है।
तो ये तो अपनी करारी और बेकरारी की बात है। कुछ लोगों को आ, मतलब आनंद आता है कि हम कुछ करें। ऐसे ही बात आती है अगर हम कुछ आनंद की बात करें तो नेत्रदान सप्ताह चल रहा है, तो कुछ लोगों को सिर्फ ये प्रतिज्ञा ले लेने में, जबकि ये आपका जब जीवन समाप्त होता है तब ये काम आप कर पाते हैं, लेकिन घोषणा आपको पहले करनी पड़ती है और सिर्फ घोषणा मात्र से बहुत करार मिल जाता है।
जी।
और कुछ लोग सिर्फ ऐसा नहीं है, और लोगों को भी इसमें प्रोत्साहित करते हैं कि आप भी इस कार्य को करें, है ना?
बिल्कुल, एक ये एक एक सुकून मिलता है आपको कि आपके जाने के बाद भी कोई आपकी आंखों से ये दुनिया देख रहा होगा।
जी। जी, और कोई नहीं, ख़ास बात तो ये है आकांक्षा, हमारे सब साथी वैसे जानते हैं, लेकिन फिर अच्छी अच्छी बातें बार बार करने का दिल करता है कि कोई एक नहीं बल्कि दो लोग के ज़िंदगी में रोशनी आ जाती है, वो भी हमारी तरह रंग, पेड़, पंछी और इन सारी चीज़ों को देख सकते हैं, उनका रंग देख सकते हैं, तितलियों के रंग देख सकते हैं।
जी।
सोचो कितना अच्छा लगेगा।
सोचिए Renu जी कि अगर हम ये रंग नहीं देख पाते तो कितनी बेरंग सी ये जो दुनिया है, हम कैसे जान पाते?
हम्म। जी। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बेरंग हो जाती दुनिया, अंधेरे में हम जी रहे होते। तो ये कुछ चीज़ें हैं, इसका संकल्प करके भी, और केवल खुद नहीं बल्कि दूसरों को भी इसके लिए प्रतिबद्ध करवाना, इसके लिए एक प्रयास करना, एक मुहिम सा चलाना आप कर सकते हैं। तो सिर्फ स्वयं नहीं बल्कि और लोगों को भी इसके लिए आप प्रेरित करिए।
प्रेरित करें, बिल्कुल। और अब आप देख रही हैं कि जब मैं मैं मेरी जो बेकरारी है वो बढ़ती जा रही है।
हम्म। हाँ, ये घड़ी है जो तुम्हें बहुत तंग करती है, तो चलो घड़ी का सम्मान हम सब करते हैं, समय का सम्मान हम सब करते हैं।
तो इजाज़त ले ली जाए सभी को और Aakanksha singh का नमस्कार।
Renu chaturvedi नमस्कार।
Sakhi saheli. Sakhi saheli.